हेलो ट्रेंट्स बॉलिवुड मसाला में आप सब का स्वागत है तो आज हम आपके लिए फिल्मी जेकर से जुड़ा हुआ एक और मशूर किसा लेकर आए हैं तो आए जानते हैं उसकी बारे में आखिर क्यों शम्मी कपूर और गीता पाले की शादी में कोई नहीं आया और उनके पिता ने किस चीज से कर दिया था साफ मना आप सभी चानते हैं कि कपूर परिवार का बॉलिवुड में बहुत बड़ा जोगतान है लेकिन प्रित्वी राजचोहान चाहते थे कि उनके बेटे किसी भी अभिनीतरी से शादी ना करे उनोंने अपने बेटों को सक्त हिदायत दी हुई थी कि कोई भी अभिनीतरी उनके परिवार की बहु नहीं बन सकती लेकिन शम्मे कपूर अभिनीतरी के प्यार में पढ़ चुके थे जरत सर हम सभी चानते हैं कि प्रित्वी राजचोहान नहीं चाहते थे कि उनके घर की कोई बेटी फिल्मों में काम करे या कोई भी अभिनीतरी उनके परिवार की बहु बने शम्मी कपूर जानते थे कि उनके पिता कभी भी उनके शादी गीता बाली से नहीं होने देंगे ऐसे में शम्मी कपूर ने अपने दिल की सुने और उन्हें अपने पिता से बगावत करे के आधी रात को चुपचाप गीता बाली से शादी कर ली गीता से शादी के लिए शम्मी ने करीब चार बजे पंडित को उठाया और पहुँच गए शादी करने के लिए शम्मी कपूर अपने पिता के किलाफ जाके अभिनेतरी गीता बाली से शादी कर लेते हैं और 1955 को गीता बाली और शम्मी कपूर के शादी हो जाती है लेकिन शादी के कुछ 10 सालों के बाद ही गीता बारी को चिकन पोक्स हो जाता है जिसके वज़े से उनका निधन हो गया पत्नी की निधन के बाद शम्य कपूर काफि जादा सद्मे में थे उनका परिवार चाहता था की शम्य कपूर रग दूसरी शादी कर ले ऐसे में शम्मे कपूर 1911 को नीला देवी से शादी कर लेते हैं नीला देवी जो कि शम्मे कपूर की दूसरी पत्नी है उन्होंने एक इंटर्व्यू की दुरान बताया कि शम्मे कपूर ने मुझसे शादी करने से पहले गीता बाले के बारे में सब कुछ बता दिया था शम्मी कपूर कभी भी गीता बाले को बुला नहीं पाए थे उनका रिष्टा दस सालों तक चला लेकिन अचानक उनकी मृत्यू हो जाने के वजे से शम्मी कपूर को बहुत बड़ा सदमा लगा था जिसके बाद वो अपने भाई राज कपूर के ताच शे महाईने तक रहने लगे थे जहां राज कपूर की पत्नी प्रिश्णा ने उनकी देखभार की थी शमी कपूर की बीवी नीला देवी ने बताया था कि गीता बाली और शमी कपूर का रिष्टा काफी गहरा था उन्हें सफल होने के लिए प्रोसाहित किया गीता और शम्मी को दोनों को ही गाने सुनने का बहुत सुन्ध शौक था और दोनों का सिंसित फ्यूमर काफी अच्छा था गीता बाले खो शम्मी कआपूर क सात इतना पशोच था की गीता बाली लड़का बनने को भी तयार हो गई थी दरसल निला देवी ने बताया कि जब शम्मे कपूर अपने फिल्म रंगी इन राते की शूटिंग कर रहे थे उस फिल्म में गीता बाली कोई भी रोष नहीं था उसके बावजुद भी शम्मे कपूर के साथ रहने के लिए गीता बाली लड़का बनने को तयार हो गई थी हालंकि फिल्म की हिरोईन माला से नहीं थी इसके बावजुद भी इस फिल्म से ही शम्मे कपूर और गीता बाली का अफेर शुरू हो गया और दोनों ने शादी के लिए एक दूसरे का प्रपोस किया और आधी रात को दोनों ने शादी कर ली थी नीला देवी ने कहा कि शम्मे कपूर गीता बाली की याद में हर साल एक जनवदी से लेकि 21 जनवदी के बीच शराब को हाथ तक नहीं लगाते हैं तूकि इसी तारिकों विमार हुई थी और 21 तारिकों गीदा बाले कनिधन हो गया था। उन्हें की याद में शम्मे कपूर एक जन्वर से लेके 21 तारिक तक शराब को छूटे तक नहीं है। जो तो ये थी हमारी आज की कहानी, मिलते आपसे नेक्स वीडियो में कुछ नहीं कहानी साथ, तक लिए थेंक्यू, बबाए।